नमस्कार, स्वागत है आपका स्वराज टाइम्स में और मैं आपके साथ सुष्मिता तिवारी। बिहार में अपराध बढ़ते ही जा रहे हैं। यहाँ के अपराधियों में कानून का थोड़ा भी खौफ नहीं है। अपराधी खुलेआम अपराध कर रहे हैं और पुलिस तमाशा देख रही है। बिहार में आए दिन हत्या, छिनतई, चोरी और रेप जैसे मामले सामने आ रहे हैं। हाल ही में बिहार के मधुबनी जिले में करीब 18 साल की दलित लड़की के साथ रेप का मामला सामने आया था। इसके कुछ ही दिन बाद बिहार के एक और चर्चित शहर मुजफ्फरपुर में 14 वर्षीय दलित बच्ची के साथ गैंग रेप कर इसकी हत्या कर दी गई थी। बिहार में बढ़ते अपराध को देखते हुए बसपा सुप्रीमो मायावती ने प्रतिक्रिया दी है। आपको बता दें, बसपा सुप्रीमो मायावती ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर लिखा है, बिहार में हाल ही में जिला मधुबनी की लगभग 18 वर्षीय दलित लड़की के साथ कमलेश यादव व उसके साथियों ने रेप किया। साथ ही इसके कुछ ही दिनों बाद जिला मुजफ्फरपुर में 14 वर्षीय दलित बच्ची के साथ संजय राय यादव व उसके अन्य साथियों ने सामूहिक बलात्कार करके उसकी निर्मम हत्या कर दी। बसपा मुखिया मायावती ने आगे लिखा, bsp बिहार स्टेट यूनियन से प्राप्त ये रिपोर्ट अति दुखद व चिंताजनक है। बिहार की सरकार इन दोनों घटनाओं को पूरी गंभीरता से ले, साथ ही सभी दोषियों के विरुद्ध सख्त कार्यवाही करे ताकि इस तरह की घटनाएं फिर से ना हो। दलितों की सुरक्षा व सम्मान का सरकार विशेष ध्यान रखे। बिहार में एक के बाद एक दलित लड़कियों के साथ हुए रेप के खिलाफ मायावती ने बिहार सरकार से दोषियों के विरुद्ध सख्त कार्यवाही करने की मांग की है। उन्होंने एक्स के जरिए मधुबनी और मुजफ्फरनगर की घटना को बिहार सरकार से इस घटना को गंभीर से लेने को कहा है। साथ ही उन्होंने बिहार सरकार से दोषियों के खिलाफ सख्त कार्यवाही करने की मांग की है, जिससे इस तरह की घटनाओं पर रोक लग सके। उन्होंने कहा है कि बिहार सरकार दलितों की सुरक्षा और सम्मान का विशेष ध्यान दे। फिलहाल इस अपडेट में मेरे साथ बस इतना ही। ऐसी और ताजा तरीन खबरों और अपडेट से जुड़े रहने के लिए बने रहे मेरे साथ और देखते रहें स्वराज टाइम्स।